हाई फ्रेंड्स आज बहुत दिन अबाद बहुत दिन अबाद साल निकल गया है मैं ऐसा वीडियो बना रही हूं मैं आपको दिखा दू अभी हमारे पास जो रेड बटर है उसका क्वालिटी कैसा है कर दो में लिह जो रहें लिए यह मैंने थोड़ा थोटे पीश ही लिया है लेकिन मीडियम साइज भी है सब मिक्स्ट में है यह है रेड बटर यह रेड बटर नॉर्मल बटर जैसे होता है लेकिन थोड़ा सा ज्यादा क्रॅजी होता है अंदर से कोई कोई पीस ज्यादा रेड भी होता है जैसे आप यह देख सकते हैं यह ज्यादा रेड है अंदर से भी रेड है तो यह है हमारे पास रेड बटर का स्टॉक मैं आपको स्टॉक नहीं बोलूंगी क्यूंकि मैंने थोड़ा बहुत क्रम्बल्स बाद से उठाया है और जस्ट मैं दिखा दूंगे कि यह आप लोग बहुत और करते हैं और बोलते हैं मुझे सॉफ्ट बेजिएगा रेड बटर सॉफ्ट बेजिएगा अभी आप ही बताईए मैं यहां से कैसे सॉफ्ट निकालू यह मुझे थोड़ा सॉफ्ट लग रहा है क्यूंकि यह लोगों को अच्छा लगे तो आप लोग और करें तीक है क्योंकि मुझे ना ज्यादा समझ में नहीं आता है कि इसमें से क्या मैं बोलू के रेड बटर ऐसा है या वैसा आप लोग देख लीजिए क्योंकि आपको जो हाड लगेगा मुझे सॉफ्ट लगेगा और मुझे ज मुझे जाधा स्वफ्ट बाला एक स्टॉक है मैंने इसको पानी में मैं इसको पहले पानी में डाल लगे बानी में डाल के छोड़ देंगे थोड़ा टाइप और यहां पर मैं इस बटर को पानी में डाने है मैं रेदमनी डाल देती हूं और मैं आपको दिखाउंगी कि इसका टेक्श्र कैसा है मैंण बादम के छिलके से बोलो किया करते है मतलब ये इसकोali या क्या करते है मैं बहुत लिने नकुमत में बादम का छिलका मिला नेके मैंने रिट बटर को में डाल दिया है और और इसको मैं थोड़े दिर रखोंगी जब तक मैं स्टोन को भी रखोंगी आप देख लीजिए और मैं ना उपर से यह जो पानी है इसको फेक दूंगी थोड़े बाद क्योंकि नीचे का हिसा दिखाएं जाएगा वीडियो मैं पॉज नहीं करूंगी आपको सामनी मैं आपक रखते हैं इसको जितना रखेंगे उतना अच्छा होगा चलिए मैं उपर में जो पानी है उसको फुड़ा फेक देती हुए ओ गौड बंध है यह चलिए यहां पर गेट बंध है उसको फोन में टाइम डगेगा मुझे एक हाथ में कैमेरा है और एक हाथ में इसको लेके ज जाती हूं मैं आपको दिखाते हूं कैसे हम इसको क्लीन करते हैं यह के बालगी है इसमें दिखाते है ज्यादा सब ही मैंने फेक दिया अभी आप लोग इसको देखके बताईए कि यह सौफ्ट है हाड है इससे पेस्ट बनता है या नहीं और यह कैसा लग रहा है अर्थी लग रहा है या नहीं यह देखिए बटर रेड है लेकिन इसको पानी में टालने से देखिए कैसा यह ज़्यादा रेड जो है वह अभी तक विगलानी ही बाकी का जो है इसको बहुत मिट्टी का बहुत भी खुश भुआ रही है बहुत ज्यादा बहुत दिनों बाद मुझे यह करने को मिला है मुझे आज बहुत मन कर रहा था कि बटर को पानी में डाल के हम देखे के कैसा है यह देखिए यह गया आपका बटर का अभी मैं स्लेट तोड़ा तोड़ सके तो छोटा है ना छोटा है इसे दूप मीडा है यह स्लेट आपको सौफ लगड़ा है या हाड लगड़ा है मुझे मैं दिखाती है एक मिटे मेरा जो हतोड़ा है उपको ले लेती हूँ इसके अंदर तक दिखी ब्लैक प्योर ब्लैक है और बहुत ज़्यादा अर्थी है इसमें बहुत सारे लेयर से इस तरह के स्टॉक फ्रिंट्स हमारे पास अभी अभी आपलेबल है कि यही स्टॉक मैंने खुला है तो मैं इसलिए वीडियो अच्छे से बना रही हूँ तो कि अगर आपको सेम स्टॉक चाहिए तो मिल जाएगा बहुत सौप्ट है तो आप लोग यह ओडर कर सकते हैं प्रिंट्स और यहां पर देखिए नाकुमट बटर वाला इसका जो पानी है वो भी तुरा रेड रेड हो गया है और हमारा ब्लैक वाला क्ले पॉट आइटेम एक या दो दिन में आ जाएगा और याकुमट सौसर आएगा स्लेट सौसर आएगा पंजब की मिट्टी वाला ग्लास अभी बनाना बाकी है वो हम बनाएंगे और रेड बटर आपने देखा है ना इससे भी हम क्ले पॉट बनाएंगे अभी नहीं कुछ दिन बाद मैंने यह जो स्टॉक बन रहा है वो बन के आ जाए उसके बाद तो फ्रेंज यह है हमारा स्टॉक का वीडियो मैंने आपको बहुत इचल में दिखा दिया है और इसको देखके आप लोग ओडर कर सकते हैं बाई फ्रेंज और टेक क्यार